हेलो प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है Adda247 class 11 12 JEE NEET YouTube channel पर। मैं गजेंद्र शर्मा आपका स्वागत करता हूं। तो बेटा एक बार बता दीजिए कि क्या हमारी जो आवाज है वो सही आ रही है नहीं आ रही है, और हमारी जो वीडियो क्वालिटी है वो सही आ रही है नहीं आ रही है। फटाफट से एक बार मुझे कमेंट करके बता दीजिए, और उसके बाद में फिर हम लोग अपना जो सेशन है सीखने का वो स्टार्ट करते हैं और चीजों को सीखते हुए आगे बढ़ते हैं। फटाफट से एक बार मुझे कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए और एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक फटाफट से। एक बार मैं भी चेक कर लेता हूं जब तक कि क्या हम लोग लाइव आ चुके हैं, करके बता दीजिए। और उसके बिल्कुल बेटा हम लोग लाइव आ चुके हैं, तो ठीक है, हम लोग अपने जो सेशन है उसको स्टार्ट करते हैं। आज जो मैं बात करने वाला हूं बेटा वो बात करने वाला हूं चैप्टर नंबर अपना 4 है। ये कौन सा है बेटा? चैप्टर नंबर 4 है। ये हमारा है चैप्टर नंबर 4 है, उस तीन को हटा लीजिएगा। चैप्टर नंबर 4 है और चैप्टर नंबर 4 का नाम है समतल में गति। क्या है बेटा? समतल के अंदर गति। इससे पहले जो हमारा थर्ड चैप्टर था उसका नाम क्या था बेटा? अगर हम लोग बात करें तो सरल रेखा में गति, यानी कि सर अब हमें क्या करनी है? समतल में गति करनी है। और पहले हमारा जो चैप्टर था वो क्या था? सरल रेखा में हमें गति करवा रहा था। इसके अंदर हमें क्या करना है बेटा? समतल के अंदर क्या करनी है? गति करनी है। और आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं कि अदिश हमारा क्या होता है, सदिश हमारा क्या होता है, और सदिशों का गुणा कैसे हम लोग करते हैं, सदिशों का गुणा कैसे हम लोग करते हैं कि सर सदिश क्या हुआ, अदिश क्या हुआ, और इनके गुणा हम लोग कैसे करते हैं, इन सारी चीजों को हम लोग जानने वाले हैं। तो एक बार फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए अपने जितने भी दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, सब तक, जिससे क्या है ज्यादा से ज्यादा वो लोग जुड़ें और चीजों को सीखने का प्रयास करें। फटाफट जुड़ जाइए, जल्दी से, जल्दी से एक बार जुड़ जाइए, जल्दी से बेटा एक बार जुड़ जाइए। बात करने वाले हैं अदिश और सदिशों के बारे में। अदिश और सदिश के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। बेटा ये है मेरे बारे में, मेरा नाम गजेंद्र शर्मा है और आप जैसे प्यारे प्यारे बच्चों को पढ़ाते हुए मोर देन 5 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस हो गया है ऑनलाइन और ऑफलाइन के अंदर। तो इसी एक्सपीरियंस का आपको फायदा उठाना है और चीजों को सीखते हुए आगे बढ़ना है, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने ऑलमोस्ट 3 चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिया है। क्या कर लिया बेटा? 3 चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिया है। तो उन तीनों के तीनों चैप्टर्स के अंदर मैंने हर कॉन्सेप्ट को बारीकी से आपको बताया है। तो उनको आप लोग क्या करेंगे, बिल्कुल पका लीजिए। पकाने का मतलब क्या हुआ, उनको अच्छे से तैयार करिए, अच्छे से समझिए और उनको एकदम बिल्कुल कंठस्थ याद कर लीजिए। जिससे क्या होगा कि उससे एक ये बेनिफिट है बेटा कि आप लोग जब भी, भी एग्जाम के अंदर बैठोगे तो आप लोगों का कोई भी सवाल गलत नहीं होगा और सारे सवालों को आप आसानी से कर पाएंगे, सही सही आसानी से कर पाओगे। ठीक है, तो इसलिए आपको क्या करना है, बिल्कुल आसानी से सारे सवालों को करते हुए आगे बढ़ना है।
तो चलते हैं अपने इस टॉपिक की ओर। इस टॉपिक के अंदर हम लोग क्या देखने वाले हैं वो चीजों के बारे में हम लोग करते हैं। तो दिमाग को एक बार शांत कर लीजिए और दिमाग शांत होने के बाद में चीजों को सीखने का प्रयास करिए। तो आ गया है अपना टॉपिक, क्या क्या जानने वाले हैं सर, अदिश क्या होती है, सदिश क्या होती है। सबसे पहले तो हम लोग ये जानेंगे कि सर अदिश क्या हुई और सदिश हमारी क्या होती है। तो जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, दोस्त हैं, तब सबको एक बार शेयर कर दीजिए, जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए बेटा, जिससे क्या है मैक्सिमम लोग जुड़ पाएंगे। जल्दी से शेयर कर दीजिए, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए फटाफट से, फिर हम लोग अपना जो सेशन है उसको स्टार्ट कर देंगे। जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए, जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए, जितना भी हो सके उतना ज्यादा शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंडों तक, जिससे क्या है वो लोग भी इसका फायदा उठा पाएं, चीजों को समझ पाएं कि चीजें कैसे होती हैं एक्चुअली में। कॉन्सेप्ट के साथ जब हम लोग बिल्ड करते हैं, कॉन्सेप्ट के साथ चीजों को सीखते हैं, क्योंकि बेटा ये चीज तो आपको पता लग गया होगा जितने भी लोग मेरे साथ स्टार्टिंग से हैं कि हम लोगों ने अभी तक तीनों चैप्टर किए हैं, तीनों को तीनों को उधेड़ के रख दिया है, बिल्कुल उनको एकदम ऐसे मक्खन की तरह हम लोगों ने सीखा है। क्या किया है बेटा, मक्खन की तरह हम लोगों ने सीखा है। तो आप लोगों को भी क्या करना है, वैसे ही चीजें को सीखने का प्रयास करना है, और वैसे ही चीजों को सीखोगे तो बेटा सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। क्या होंगी बेटा, सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि अब अदिश और सदिश क्या होती है। जब तक आप लोग जोड़ लोगे आराम से, सब लोगों को जोड़ लीजिए, जिससे क्या है मैक्सिमम लोग जुड़ेंगे तो ज्यादा चीजों को सीखने में मजा आएगा। और उससे क्या होगा बेटा, मेरा भी कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा कि हाँ यार चीजें सबको समझ में आ रही हैं और चीजें सबको कनेक्ट कर रही हैं। इसलिए फटाफट से जुड़ जाइए, जल्दी से जल्दी से फटाफट से जुड़ जाइए। चलिए तो बेटा अब हम लोग पढ़ते हैं। तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि सर अदिश राशि क्या होती है, क्या हमारी अदिश राशि होती है, ये हमारे दिमाग में सबसे पहला प्रश्न आता है, क्योंकि हम लोग हर जगह पढ़ते हैं कि ये सदिश है, ये अदिश है, ये कैसे है सदिश और अदिश, ये कैसे है अदिश और सदिश, ये हम लोग जानने की कोशिश आज करते हैं। और आज के बाद में आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनका सोल्यूशन हम लोग निकाल देंगे। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं अदिश राशि की बात करता हूं तो अदिश राशि क्या होती है कि सर वह राशियां जिनका केवल परिमाण होता है। क्या होता है बेटा, परिमाण होता है। परिमाण का मतलब क्या होता है, जिनका सिर्फ मान होता है। ये परिमाण जो होता है ना बेटा, परिमाण का मतलब होता है सिर्फ मान। क्या होता है, जिनका मान होता है और उनकी दिशा नहीं होती है। क्या होता है बेटा, जिनका सिर्फ मान होता है उनकी दिशा नहीं होती है। कैसे, आपको कहीं पे लिखा आ जाएगा पांच, दस, बीस, इस प्रकार से अगर लिखा आ जाए कि सर ये हमारा हो गया है दस मीटर, क्या लिखा आ जाए बेटा, दस मीटर, बीस मीटर, पांच मीटर, और द्रव्यमान का मतलब क्या है सर? द्रव्यमान का मतलब है कि आज हमारा 50 किलो वजन किधर की तरफ है? उत्तर की दिशा में। कल हमारा 50 किलो वजन किधर है? दक्षिण की दिशा में। ऐसा कभी हम लोग बोलते हैं? नहीं बोलते ना बेटा। तो वही चीज है कि सर इसका मतलब क्या हुआ, जिनका केवल मान होता है, परिमाण होता है, वो हमारी क्या होती है? अदिश राशियां होती हैं, जिनकी कोई दिशा नहीं होती है। क्या होता है बेटा? जिनकी कोई दिशा नहीं होती है। तो याद रखिएगा अदिश राशि कौन सी राशियां होती हैं? वह राशियां जिनका क्या होता है बेटा, केवल परिमाण होता है, जिनकी दिशा नहीं होती है, वो हमारी कहलाती है अदिश राशियां। और इनके उदाहरण हमारे जो हैं वो है हमारा दूरी। दूरी को क्या लिखते हैं बेटा हम लोग, क्या लिखते हैं सर? 6 मीटर, 10 मीटर, 20 मीटर, 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर। कभी ऐसे लिखते हुए देखा है कि आज 100 मीटर उत्तर की ओर है, कल 100 मीटर दक्षिण की ओर है? वही जगह कि आज मेरा घर 100 मीटर उत्तर की ओर है, आज मेरा जो घर है दस सौ मीटर दक्षिण की ओर है। कभी ऐसे लिखते हुए देखा है? नहीं लिखा। जहां पे भी हम लोग किलोमीटर की बात करते हैं बेटा, वहां पे दिशा की बात नहीं होती है। वो हमारी क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है। यानी कि सर वो हमारी क्या होती है? अदिश राशियां होती हैं। क्या होती है बेटा? अदिश राशियां होती हैं। अब बात आती है कि सर ये सदिश राशियां क्या होती हैं। बेटा सदिश का मतलब होता है कि सर वह राशियां जिनका परिमाण भी होता है, जिनकी दिशा भी होती है, वो हमारी कहलाती हैं सदिश राशियां। और उसके अलावा क्या करे, सदिश योग के नियमों की क्या करती है बेटा, पालना करती है। सदिश योग के नियम क्या होते हैं, इनको मैं आपको अगली क्लास में बताने वाला हूं। जो हमारे चतुर्भुज का नियम होता है, साहचर्य का नियम होता है, त्रिभुज का नियम होता है, इन सारी चीजों को हम लोग अगली क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं बेटा? अगली क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे नियमों की अगर मैं बात करूं तो आज की क्लास में हम लोग क्या देखेंगे, बेसिकली अगर हम लोग बात करें तो आज की क्लास में हम लोग देखने वाले हैं कि सर हमारी अदिश क्या है। अदिश मैंने आपको समझा दिया है, अदिश क्या होती है, उनका केवल परिमाण होता है, दिशा उनकी नहीं होती है, वो हमारी क्या कहलाती हैं, अदिश राशियां कहलाती हैं। उसी प्रकार से सर सदिश राशियां कौन सी हुई, वह राशियां जिनका परिमाण भी होता है, जिनकी दिशा भी होती है, और साथ ही साथ वो क्या करें, सदिश योग के नियमों की पालना करती हैं, वो हमारी कहलाती हैं सदिश राशियां। क्या कहलाती हैं बेटा? सदिश राशियां कहलाती हैं। और सदिशों के अगर मैं उदाहरण की बात करूं तो सर त्वरण हुआ, बल हुआ, विस्थापन हुआ, ये सारी की सारी चीजें क्या होती हैं बेटा, ये हमारी होती हैं सदिश राशियां। क्या होती हैं? सदिश राशियां हमारी होती हैं। वेग भी हमारी सदिश राशि है। तो अदिश राशि क्या हुई, दिमाग में बिठा लो, केवल परिमाण जिसका होता है अदिश राशि, जिसका परिमाण और दिशा भी होती है और साथ के साथ क्या होती है, वो हमारे जो सदिश राशियों के जो नियम होते हैं, यानी कि सर सदिश योग के नियम होते हैं, उनकी क्या करती हैं बेटा, पालना करती हैं, वो राशियां हमारी क्या कहलाती हैं, सदिश राशियां कहलाती हैं। दोनों परिभाषाओं को दिमाग में अच्छे से सेट कर लो। अब मैं बताता हूं कि सर अगर हम लोगों की ये आ जाती हैं तो इसका एकांक सदिश हम लोग कैसे निकालते हैं, यूनिट वेक्टर हम लोग कैसे निकालते हैं। क्या निकालते हैं बेटा? यूनिट वेक्टर हम लोग कैसे निकालते हैं। क्या करते हैं बेटा? यूनिट वेक्टर हम लोग कैसे निकालते हैं, कैसे हम लोग इनका यूनिट वेक्टर निकालते हैं, वो हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। एक तो होता है हमारा पोजीशन वेक्टर, एक हमारा होता है यूनिट वेक्टर। क्या होता है बेटा? एक तो हमारा होता है पोजीशन वेक्टर, एक हमारा होता है यूनिट वेक्टर। क्या होता है बेटा? यूनिट वेक्टर होता है। यानी कि सर यूनिट वेक्टर हम लोग किसको कहेंगे, देखिए ढंग से देखिएगा, अगर मैं बात करूं तो देखिए यहां पे क्या लिखा हुआ है कि सर ऐसी ऐसा सदिश जिसका परिमाण एक हो और जो किसी विशेष दिशा के अनुदिश हो, एकांक सदिश कहलाता है। क्या कहलाता है? एकांक सदिश कहलाता है। यानी कि सर एक विशेष दिशा, दिशा का मतलब क्या हुआ, अगर एक्स एक्सिस में हमने किया है तो उसका मतलब सर क्या हुआ, उसको हम लोग क्या लिख देंगे सर, उसको हम लोग लिखेंगे एक पर्टिकुलर, हम लोग बोल सकते हैं एकांक सदिश से हम लोग क्या करेंगे कि सर उसको व्यक्त कर देंगे। क्या करेंगे? व्यक्त। जैसे यहां पे क्या दे रखा है बेटा, अगर यहां पे अगर इस डायग्राम की मैं बात करूं तो एक्स अक्ष के अनुदिश हमारा एकांक सदिश क्या दे रखा है सर, एक्स अक्ष के अनुदिश अगर मैं बात करता हूं, किसकी बात करता हूं बेटा, एक्स अक्ष के अनुदिश अगर मैं बात करता हूं तो एक्स अक्ष के अनुदिश हमारा क्या है सर, एक्स अक्ष के अनुदिश हमारा है आई कैप। क्या है बेटा? आई कैप है। और जे वाई अक्ष के अनुदिश क्या है? जे कैप है। और हमारे जेड अक्ष के अनुदिश क्या है? के कैप है। यानी कि सर ये हमारे सारे के सारे क्या होते हैं, एक विशाख, एक जो हमारी विशेष दिशा होती है उसके अनुदिश होते हैं, जिनको हम लोग क्या बोल देते हैं, एकांक सदिश कह देते हैं। और इनको किसके द्वारा हम लोग दर्शाते हैं बेटा, इसको हम लोग दर्शाते हैं कैप के द्वारा। क्या दर्शाते हैं? कैप के द्वारा हम लोग दर्शाते हैं। और इनका जो परिमाण होता है वो हमारा कितना होता है, एक होता है। इनका परिमाण कितना होगा, एक होगा। क्या होगा बेटा, इनका जो परिमाण होता है वो हमारा कितना होता है, एक होता है। यानी कि सर कभी भी आपको इस प्रकार से लिखा आ जाए, कभी भी इस प्रकार से लिखा आ जाए कि सर हमारा इस प्रकार से हो कि परिमाण हमारा है आई कैप, क्या है, परिमाण है हमारा आई कैप, तो इसका मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। परिमाण है हमारा जे कैप, तो इसका मान कितना हो जाता है, एक हो जाता है। इसी प्रकार से लिखा आ जाए आपके के कैप, तो इसका मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। यानी कि सर सीधा सीधा हम लोग कह सकते हैं कि अगर इनके ऊपर परिमाण है, परिमाण का मतलब क्या है, इनके अगल बगल में दो डंडियां लगी हुई हैं। क्या लगी हुई हैं बेटा, इसके अगल बगल में क्या है, दो लाइनें खींची हुई हैं, इसका मतलब होता है परिमाण। और परिमाण के अंदर याद रखिएगा, मैं परिमाण बहुत जगह बोलूंगा कि सर इसका परिमाण लेने पर, इसका परिमाण लेने पर, तो परिमाण का मतलब होता है बेटा अगर इसके अंदर हम लोग अगर ऋणात्मक संख्या भी रख देंगे ना, तो वो संख्या हमारी क्या हो जाएगी, धनात्मक हो जाती है। क्या हो जाती है वो संख्या हमारी, क्या हो जाती है, धनात्मक हमारी हो जाती है। तो आई कैप बराबर किसके हो जाएगा, जे कैप के, और जे कैप किसके बराबर है बेटा, के कैप के। यानी कि सर अगर इनके मैं परिमाण की सिर्फ बात करता हूं तो इनका परिमाण कितना हो जाता है, एक हमारा हो जाता है। इनके अगर मैं सिर्फ परिमाण की बात करता हूं तो बेटा परिमाण हमारा क्या हो जाता है, एक हो जाता है। और यहां पे लिख लीजिए एक्स अक्ष के अनुदिश एकांक सदिश क्या है, लिख लीजिए यहां पे कि सर यहां पे आप लोग लिख लीजिए पेन से, जिससे आपको दिक्कत ना हो, तो लिख लीजिए एक्स अक्ष के अनुदिश, एक्स अक्ष के अनुदिश, जिसका आपको याद रहे, अनुदिश एकांक सदिश। एकांक सदिश क्या है? वो है हमारा आई कैप। क्या है बेटा? यहां पे है हमारा आई कैप। क्या है? आई कैप। उसी प्रकार से वाई अक्ष के लिए अगर मैं बात करता हूं, किसके लिए? वाई अक्ष के लिए अगर मैं बात करता हूं तो वाई अक्ष के लिए क्या हो जाएगा सर? वाई अक्ष के लिए हमारा हो जाता है जे कैप। और जेड अक्ष के लिए क्या हो जाएगा? जेड अक्ष के लिए क्या हो जाएगा बेटा? जेड अक्ष के लिए हमारा हो जाता है के कैप। क्या हो जाता है बेटा? के कैप हमारा हो जाता है। इतना हमारा समझ में आया या नहीं आया? जल्दी से मुझे बताइए, इतना समझ में आया या नहीं आया आप लोगों के? फटाफट से मुझे बताइए, इतना समझ में आया है या नहीं आया है कि सर आई कैप कैसे लिखते हैं, जे कैप कैसे लिखते हैं, के कैप कैसे लिखते हैं, यह समझ में आया नहीं आया। यानी कि ये हमारी क्या होती है, दिशा को व्यक्त करने का काम करती है। यानी कि आपको कभी भी बेटा लिखा आ जाए किसी भी जगह कैप के रूप में या फिर उसके ऊपर यूनिट वेक्टर के रूप में, तो आप लोग क्या बोलेंगे सर ये हमारा क्या है, पोजीशन वेक्टर हो जाएगा अगर उसके ऊपर प्यारे बच्चों एरो लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? एरो लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? वेक्टर। और ये सदिश जो होता है, सदिश को दिखाने का तरीका क्या होता है बेटा? सदिश को दिखाने का तरीका होता है वेक्टर का निशान। क्या होता है? वेक्टर का निशान। तो आप लोग बताइए इतना आपको समझ में आया या नहीं आया? इतना समझ में आया है या नहीं आया है? जल्दी से मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिए, इतना आपको समझ में आया या नहीं आया? जल्दी से एक बार कमेंट करके बता दीजिए और एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए। जल्दी से मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिए, जल्दी से कमेंट करिए और बताइए क्या आपको इतना समझ में आया है या नहीं आया है। जल्दी से बताइए। ये तो सारे के सारे डायग्राम के द्वारा था तो आपको इजीली समझ में आ जाने चाहिए, डायग्राम के द्वारा चीजें हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं सर, ये तो हमारा क्या हो गया, एकांक सदिश हमारा हो गया है। एकांक सदिश हम लोग कैसे बताएंगे प्यारे बच्चों? अगर एक्स अक्ष के दिशा में, अरे, दिशा में हम लोग बात करें तो आई कैप हो जाएगा, वाई की दिशा में बात करें तो जे कैप हो जाएगा, जेड की दिशा में बात करें तो के कैप हो जाएगा। उसी प्रकार से अगर माइनस एक्स है तो इसका मतलब क्या हो गया सर, माइनस जे हो जाएगा। इस प्रकार से आप लोगों को यह निकालना होता है। क्या होता है? इस प्रकार से आपको यह निकालना होता है। अब मैं बात करता हूं बेटा यहां पे स्थिति सदिश यानी कि सर पोजीशन वेक्टर का, और इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा डिस्प्लेसमेंट का। क्या बताऊंगा बेटा? डिस्प्लेसमेंट का। और मैं आपको बताऊंगा, क्या बताऊंगा? डिस्प्लेसमेंट का, और मैं आपको बता दूंगा, क्या बता दूंगा? डिस्प्लेसमेंट का। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं स्थिति सदिश, और स्थिति सदिश हमें क्या बताती है कि सर हमारी स्थिति क्या है, उसकी क्या है बेटा, उसकी स्थिति क्या है, यानी कि सर उस बिंदु की स्थिति को क्या करती है, ये व्यक्त करती है, इसलिए हम लोग क्या कह देते हैं, स्थिति सदिश कह देते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे ये जो हमारा है क्या है बेटा, ये आर जो है, ये आर प्यारे बच्चों, ये आर कैप नहीं है, ये आर वेक्टर है। क्या है? आर वेक्टर है। ये हमारा क्या होता है, स्थिति सदिश होता है, पोजीशन वेक्टर होता है। ट्वेल्थ क्लास में आप लोग देखोगे कहीं जगह आपको क्या देखने को मिलेगा, वेक्टर देखने को मिलेगा, तो याद रखिएगा वो हमारा क्या होता है, स्थिति सदिश होता है। क्या होता है बेटा? स्थिति सदिश हमारा होता है। क्या होता है? स्थिति सदिश हमारा होता है।
तो देखिए इसके अंदर आपको ये दे रखा है, इसके अंदर आपको ये दे रखा है, तो आपको याद रखना है कि सर स्थिति सदिश हमारा कैसे क्या होता है। तो याद रखिएगा बेटा, अगर आपसे स्थिति सदिश कभी पूछ लिया जाए, क्या पूछ लिया जाए, स्थिति सदिश आपसे पूछ लिया जाए, तो इसके अंदर देखिए कि सर इसके अंदर अगर मैं बात करता हूं तो ये हमारा एक डायग्राम दे रखा है। डायग्राम के अंदर हमें क्या दे रखा है प्यारे बच्चों, आर वेक्टर दे रखा है। क्या दे रखा है, आर वेक्टर दे रखा है। तो हम लोग क्या बताएंगे कि सर इस डायग्राम के अंदर जो ये तीन है, ये तीन किसका मान होता है बेटा, ये तीन जो होता है ये हमारा होता है एक्स अक्ष का। किसका होता है, एक्स का मान होता है। ये हमारा जो वाई है, ये चार है, ये हमारा किसका होता है, वाई का होता है। और उसी प्रकार से ये जो दस है ये हमारा किसका मान होता है, जेड का मान होता है। क्या होता है बेटा, जेड का मान होता है। किसका मान होता है, जेड का मान होता है। एक एक चीज को ढंग से करिएगा, बस एक एक चीज को आपको ध्यान से करना है। क्या करना है, ध्यान से रखना है। अब आपको एक चीज याद रखना, कहीं भी ये कैप आ जाता है, कहीं भी कैप आ जाता है तो कैप का मतलब होता है उसका एकांक सदिश यानी कि यूनिट वेक्टर। क्या होता है, यूनिट वेक्टर। और आपसे कभी ये पूछ सकता है कि बताइए किसी का यूनिट वेक्टर आप लोग कैसे निकालोगे, तो यूनिट वेक्टर कैसे निकलता है। अगर आप आपसे आर कैप पूछ लिया जाता है तो आर कैप निकालने का तरीका होता है बेटा, देख लीजिए आर कैप निकालने का तरीका क्या होता है सर, ये हमारा होता है आर वेक्टर बटे में मोड ऑफ आर वेक्टर. क्या होता है, मोड ऑफ आर वेक्टर, ये हमारा होता है। याद रखिएगा, अगर आपसे इस प्रकार से कभी पूछ लिया जाए तो क्या है सर, इस प्रकार से अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आपको कैसे निकालना है, वो इस प्रकार से निकालना होता है। क्या करना होता है बेटा, इस प्रकार से निकालना होता है। याद रखिएगा, ये चीज मैंने आपको पहले ही बता दी है। ये हमारी क्या है सर, इसका अगर मान हमसे कभी पूछ लिया जाए तो हम लोग इस प्रकार से निकाल पाएंगे, इस प्रकार से निकाल पाएंगे। तो जल्दी से मुझे बताइए, इतना समझ में आया नहीं आया, इतना समझ में आया नहीं आया। अब हम लोग बात करते हैं कि सर यहां पे लिखा हुआ है आर वेक्टर, और ये आर वेक्टर हमारा क्या होता है, स्थिति सदिश होता है। और स्थिति सदिश को हम लोग किस प्रकार से व्यक्त करते हैं बेटा, तो इसको हम लोग लिखते हैं, देखिए ढंग से याद कर लीजिएगा, अगर स्थिति सदिश आपको लिखना है तो उसको हम लोग कैसे लिखते हैं, जो ये वेक्टर होता है ना, इस वेक्टर को हम लोग कैसे लिखते हैं बेटा, याद रखिएगा, जो हमारा ये वेक्टर होता है, यानी कि सर अगर यहाँ पे आर वेक्टर दे रखा है तो आर वेक्टर हमारा क्या हो जाता है, आर वेक्टर को हम लोग जो लिखते हैं बेटा, वो हम लोग लिखते हैं सर ए एक्स, क्या होता है ए एक्स, ए एक्स क्या होता है बेटा, जो भी मान यहाँ पे दे रखा है, जो भी मान है तीन है, चार है, पांच है, यानी कि सर ए का मान एक्स एक्सिस में। नो सर, क्या बेटा क्या समझ में नहीं आया बताइए सुनील खान, क्या समझ में नहीं आया? तो ये हमारा क्या हो गया सर आर, इसको हम लोग क्या लिखेंगे ए एक्स आई, क्या लिखेंगे बेटा ए एक्स आई। क्या समझ में नहीं आया बेटा बताइए जल्दी से।
A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, इस प्रकार से आप लोग लिखोगे। और जब इसका मोड लिखोगे, क्या लिखोगे बेटा, इसका मोड लिखोगे तो मोड के अंदर क्या होता है, देखो अगर इसका आपसे कहीं मोड निकालने के लिए बोल दिया जाए, क्या बोल दिया जाए बेटा, इसका मोड निकालने के लिए बोल दिया जाए, क्या बोल दिया जाए, अगर इसका मोड निकालने के लिए आप लोगों से बोल दिया जाए तो मोड कैसे निकालोगे, क्या समझ में नहीं आया बेटा, जल्दी से मुझे बताओ एक बार। सुनील खान क्या समझ में नहीं आया बेटा, बताइए क्या आपको समझ में नहीं आया है वो मुझे बताओ आप, क्या आपको समझ में नहीं आया है, जल्दी से बताइए क्या समझ में नहीं आया। अभी तो मैंने इसमें कुछ कराया ही नहीं, कहीं पर नहीं आया बेटा, आप थोड़े से लेट हो गए, मैंने स्टार्टिंग से चीजें आपको बता रहा था तो वो चीजें आपको एक बार ढंग से देख लो, एक बार ढंग से देख लो। देखो ये हमारा किसमें दे रखा है, थ्री डी में अंदर डायग्राम दे रखा है। किसके अंदर दे रखा है, थ्री डी। थ्री डी का मतलब क्या हुआ सर, एक्स और वाई जेड तीनों एक्सिस हमें दे रखी है। कितने दे रखी है सर, थ्री एक्सिस में दे रखा है, एक्स वाई जेड तीनों के तीनों। अब ढंग से सुन लेना, मैं एक बार बता रहा हूं आपको, ठीक है, एक बार ढंग से सुन लेना फिर पता लग जाएगा। अगर इनका एक बार मैं पूरा ये लिख देता हूं, अगर ये आपको निकालना है सर, इसका मोड निकालना है तो मोड क्या हो जाता है बेटा, याद रखिएगा सर, मोड हमारा हो जाता है अंडर रूट ए एक्स का वर्ग प्लस ए वाई का वर्ग प्लस ए जेड का वर्ग। ये हमारा क्या होता है बेटा, इसका मोड हो जाता है, इसका मोड हो जाता है। ये क्या हो जाता है बेटा, इसका मोड हो जाता है। ये क्या हो जाता है, इसका मोड हमारा हो जाता है। ये हमारा क्या हो जाता है, इसका मोड हो जाता है। अब आपसे अगर कभी पूछ लिया जाए कि बताइए हमसे सर हमारा आर कैप क्या होगा, आर कैप हमारा क्या होगा, तो बेटा आर कैप जो है वो हमारा होता है, देखिए आर कैप की अगर मैं बात करूं तो ये हमारा होता है A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap और बटे में हमारा आ जाता है अंडर रूट ए एक्स का वर्ग प्लस ए वाई का वर्ग प्लस ए जेड का वर्ग। ये इस प्रकार से आ जाता है। आप ढंग से देखिएगा कैसे क्या होगा। देखो हम लोगों ने क्या किया है, हमने एक डायग्राम लिया। क्या किया बेटा, एक डायग्राम लिया।
देखिए ढंग से सुनिएगा, हमने सबसे पहले क्या बताया, मैंने आपको तीन चीजें अभी तक बता चुका हूं सर, सदिश क्या होती है, अदिश क्या होती है, दोनों चीजें बताई। फिर उसके बाद में हमने देखा कि सर एकांक सदिश क्या होती है, और एकांक सदिश को हमने किस प्रकार बताया बेटा, एकांक सदिश को हमने बताया कि सर हम लोग क्या करते हैं, एक विशेष दिशा के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक एकांक सदिश हम लोग लेते हैं, एक क्या करते हैं, एक एकांक सदिश हम लोग लेते हैं, सदिश हम लोग लेते हैं, और हम लोग एक्स अक्ष के दिशा में क्या लेते हैं, आई कैप लेते हैं, वाई अक्ष की दिशा में हम लोग क्या लेते हैं, जे कैप लेते हैं, और जेड अक्ष की दिशा में हम लोग लेते हैं के कैप। तीनों को हम लोग ले लेते हैं। अगर इनका हम लोग मोड निकाल देते हैं तो मोड इनका क्या हो जाता है, वन हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा, मोड इनका क्या हो जाता है, वन हमारा हो जाता है। क्या हो जाता है, वन हमारा हो जाता है। ये चीजें मैंने बताई। और उसके बाद में हमने क्या किया है, एक थ्री डी डायग्राम लिया है। थ्री डी का मतलब क्या हुआ, जिसमें तीनों की तीनों एक्सिस हैं। तो ये हमारा किसके लिए बेटा, थ्री डी डायग्राम है, थ्री डी के लिए। थ्री डी में हमने क्या किया है कि सर ये हमारा क्या है, जेड एक्सिस है, ये हमारी क्या है, एक्स एक्सिस है, ये हमारी क्या है, वाई एक्सिस है। क्या है बेटा, ये हमारी वाई एक्सिस है, ये हमारी क्या है, जेड एक्सिस है। ठीक है, एक्स वाई जेड हमारी एक्सिस है। अब यहां पे क्या दे रखा था सर, हमें आर वेक्टर दे रखा था। आर वेक्टर हमारा क्या होता है, स्थिति सदिश होता है। क्या होता है बेटा, आर वेक्टर जो होता है हमारा स्थिति सदिश होता है। तो लिख लीजिए आर वेक्टर हमारा क्या होता है, स्थिति सदिश होता है। आर वेक्टर क्या होता है बेटा, ये हमारा होता है जो आर, ये वेक्टर जिसके ऊपर लिखा हुआ होता है, ये जो तीर का निशान होता है ना बेटा, यही हमारा क्या होता है, वेक्टर होता है। क्या होता है सर, ये हमारा क्या है, वेक्टर होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ सर, ये हमारा क्या हो जाता है, स्थिति सदिश हो जाता है। ये क्या हो जाता है, स्थिति सदिश होता है, जो हमें बताता है उस बिंदु की दिशा। क्या बताता है सर, उस बिंदु की दिशा, वो बिंदु कहाँ है। मान लीजिए ये हमारा क्या है, पी बिंदु है। क्या है बेटा, ये पी बिंदु है। क्या है ये, पी बिंदु है। अब हम लोग क्या लिखते हैं कि सर जब भी, भी हम लोग आर वेक्टर को लिखते हैं बेटा, तो उसके साथ हम लोग क्या करते हैं, जो भी मान वहां पे दे रखा होता है उसके साथ उसका जो स्थिति सदिश होता है सर, उसकी जो वहां पे हम लोग जब एकांक सदिश होता है उसको हम लोग ले लेते हैं, और एकांक सदिश के साथ स्थिति सदिश दोनों होते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं सर, जो भी स्थिति सदिश के साथ हमें बिंदु दे रखा होता है पी, उसमें हम लोग देखते हैं कि क्या मान हमें दे रखे हैं, और मान हमें यहाँ क्या दे रखे हैं, एक्स वाई जेड के मान दे रखे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, एक्स वाई जेड के जो मान दे रखे हैं उनके साथ हम लोग क्या करेंगे, आई कैप एक्स के साथ लिखेंगे, वाई के साथ हम लोग जे कैप लिखेंगे, जो भी मान है उसके अंदर उसके साथ क्या होंगे बेटा, जो भी मान है उसके साथ उनको हम लोग इस प्रकार से लिखेंगे। और उसके बाद में क्या है सर, दस है, यानी कि सर जेड का जो भी मान है उसको हम लोग क्या लिखेंगे, दस हम लोग लिख देंगे। क्या लिखेंगे, जेड के साथ हम लोग क्या करेंगे, के कैप को गुणा कर देंगे। तो ये हमने ऊपर लिख दिया। क्या लिखा सर, ये हमारा क्या हो गया है, ये हमारा हो गया है स्थिति सदिश। ये क्या हो गया बेटा, स्थिति सदिश हमारा हो गया है। क्या हो गया है, स्थिति सदिश हमारा हो गया है। ये हमारा क्या हो गया है, स्थिति सदिश। और ये जो आर वेक्टर है, ये आर वेक्टर है, इसको चाहो तो आप लोग आर भी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो बेटा, इसको आर भी लिख सकते हो सिंपल, क्योंकि आर वेक्टर है, इसको सिंपल आर भी आप लोग लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर इनको हम लोग किसके दिशा में लिखेंगे, I cap plus J cap plus J K cap के रूप में हम लोग इनको लिख देंगे। क्या करेंगे बेटा, इनको लिख देते हैं, ये याद रखो, ये याद रखना है। ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना है आपको और कुछ याद नहीं रखना है।
एक बार सारे लोग सेशन को लाइक जरूर कर दो फटाफट से, एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दो फटाफट से सारे लोग। अब देखिए इसके अंदर, अगर इसके अंदर मैं बात करूं बेटा तो यहां से देखिए कि सर हम लोग इसका अगर निकालना चाहेंगे स्थिति सदिश तो कैसे निकालेंगे। अगर इसका स्थिति सदिश निकालते हैं बेटा तो कैसे होगा सर, ये हो जाएगा आर का वेक्टर बराबर, पहले हम लोग क्या लिखेंगे ए एक्स, ए एक्स का मतलब है बेटा मान, क्या होता है ए एक्स का मतलब होता है मान जो एक्स एक्स के लिए है वो है तीन, तो तीन हम लोग लिख देंगे आई कैप, तीन आई कैप प्लस चार J cap plus A Z में कितना है सर दस है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा के कैप हमारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, के कैप हमारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, के कैप हमारा हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हम लोग इसको लिख देंगे, इस प्रकार से हम लोग इसको लिख देंगे। अब हम लोग क्या करते हैं सर, इसका मोड निकालते हैं, तो मोड हमारा कितना होगा सर, मोड हम लोग निकालते हैं तो मोड हमारा कितना होगा। देखिए यहां से अगर मैं इसका मोड निकालता हूं तो मोड क्या होगा बेटा, देखिए मोड जो हमारा होता है, मोड क्या हो जाएगा, अभी मैंने आपको बताया कि सर जो भी मान दे रखे हैं उसका अंडर रूट लेना है और अंडर रूट के अंदर क्या करेंगे, सबको अलग अलग स्क्वायर करके लिख देंगे, यानी कि तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर। यहां से देखिए ये हमारा क्या आ गया सर, दस का स्क्वायर आ गया है। क्या आ गया बेटा, ये हमारा आ गया है दस का स्क्वायर। क्या आ गया है, दस का स्क्वायर हमारा आ गया है। क्या आ गया है बेटा, दस का स्क्वायर हमारा आ गया है। क्या आ गया सर, दस का स्क्वायर हमारा आ गया है। ठीक है, क्या आ गया, दस का स्क्वायर हमारा आ गया है। क्लियर है। अब हम लोग क्या करते हैं सर, इसको हम लोग देखते हैं तो देखिए क्या होगा कि सर अगर हम लोग इसका स्क्वायर करते हैं तो स्क्वायर करने पर क्या हो जाएगा, देखिए तीन का स्क्वायर अगर मैं करता हूं तो कितना हो जाता है सर नौ, प्लस चार का अगर मैं स्क्वायर करता हूं तो कितना हो जाता है सोलह, प्लस दस का स्क्वायर करता हूं तो कितना हो जाता है सौ हमारा हो जाता है। ये हमारा क्या हो जाएगा सर, आर कैप, आर का मोड है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा नौ और सोलह पच्चीस और सौ, यानी कि सर ये हमारा हो जाएगा अंडर रूट एक सौ पच्चीस। कितना हो जाएगा बेटा, अंडर रूट एक सौ पच्चीस हमारा आ जाएगा। कितना आ जाएगा, अंडर रूट एक सौ पच्चीस हमारा आ जाता है। क्या आ जाता है, अंडर रूट एक सौ पच्चीस हमारा आ जाता है। क्या आ जाएगा सर, अंडर रूट 125 आ जाएगा। अगर अंडर रूट 125 आ गया है बेटा तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर हमसे ये जो कैप लगा हुआ है ना बेटा, देखो याद रखिएगा ये कैप जहां लगेगा ये हमारा क्या होगा सर, एकांक सदिश होगा, यानी कि यूनिट वेक्टर हम लोग निकाल रहे हैं। क्या निकाल रहे हैं बेटा, यूनिट वेक्टर निकाल रहे हैं। तो सर इसका मतलब क्या हुआ, अगर इसके यूनिट वेक्टर की मैं बात करता हूं, क्या करता हूं बेटा, इसके यूनिट वेक्टर की मैं बात करता हूं तो क्या आ जाएगा सर, आर कैप बराबर क्या आ जाएगा, आर कैप बराबर आ जाएगा थ्री आई कैप प्लस चार जे कैप प्लस दस के कैप और बटे में क्या आ जाएगा, बटे में आ जाएगा अंडर रूट 125। कितना आ जाएगा, अंडर रूट 125। इस प्रकार से आपको ये मान निकालना है। इस प्रकार से आपको क्या निकालना है, ये मान निकालना है, याद रखिएगा। इस प्रकार से आपको ये मान निकालना है। क्या निकालना है बेटा, ये मान निकालना है, याद रखिएगा। इसलिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल के द्वारा ही ये समझाया है। क्या क्या है, एग्जाम्पल के द्वारा मैंने समझा दिया है। एक बार फटाफट से इसको रीड करो और बताओ कि ये समझ में आया या नहीं आया। जल्दी से मुझे बता दो ये समझ में आया है या नहीं आया है, जल्दी से मुझे बताओ। ये हमारा क्या होता है बेटा, ये हमारा होता है इकाई सदिश बोल सकते हैं, या इसी को एकांक सदिश हम लोग बोलते हैं, या इसी को हम लोग बोल देते हैं यूनिट वेक्टर। क्या बोल देते हैं बेटा, इसी को हम लोग बोल देते हैं यूनिट वेक्टर। ये हमारा क्या होता है, यूनिट वेक्टर होता है। क्या होता है बेटा, यूनिट वेक्टर हमारा होता है। आपसे कभी भी पूछ लिया जाए बताओ यूनिट वेक्टर क्या होगा, वो हमारा ये होता है, ठीक है। और ये हमारा देखो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूं फॉर्मूला, जिससे आपको याद रहे कि सर आर का कैप बराबर हमारा क्या हो जाएगा बेटा, आर का वेक्टर बटे में हमारा क्या हो जाएगा, अगर मैं बात करूं तो सर ये हमारा हो जाएगा मोड ऑफ आर वेक्टर, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ सर, ये हमारी क्या हुआ इसमें, ये हमारा क्या है, अगर इसके अंदर मैं बात करूं तो आर वेक्टर हमारा क्या हो जाता है सर, ये है हमारा यूनिट वेक्टर। क्या है, यूनिट वेक्टर, ठीक है बेटा। ये हमारा क्या है, यूनिट वेक्टर, यानी कि सर इसको हम लोग बोल सकते हैं इकाई सदिश। क्या बोल देते हैं बेटा, इकाई सदिश बोल सकते हैं, या इसी को आप लोग बोल सकते हो एकांक सदिश। क्या बोल सकते हो, एकांक सदिश आप लोग बोल सकते हो, एकांक सदिश भी आप लोग इसको बोल सकते हो, ठीक है। एकांक सदिश भी आप लोग इसको बोल सकते हो। ये आर क्या, ये जो आर वेक्टर है ये हमारा क्या है बेटा, ये हमारा है पोजीशन वेक्टर। क्या है, पोजीशन वेक्टर। ये हमारा क्या है बेटा, पोजीशन वेक्टर है। पोजीशन वेक्टर का मतलब समझा सर, ये हमारा क्या है, स्थिति सदिश है। क्या है बेटा, ये हमारा है स्थिति सदिश। बताइए अब ये समझ में आया है या नहीं आया है आप लोगों के, अगर आ गया है तो बताइए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और फिर हम लोग जानते हैं कि सर गुणा कैसे करते हैं, गुणा हम लोग कैसे करते हैं, एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए गुणा कैसे करते हैं, फिर मैं आपको बताने वाला हूं। एक बार मैं पानी पी लेता हूं जल्दी से, आप लोग बताइए।
जल्दी से बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। क्या आपको ये समझ में आ गया है? सारी चीजें समझ में आ गई है? अगर आ गई है तो फिर मैं आगे बढ़ता हूं, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। अगर सारी चीज आपको समझ में आ गई है तो फिर मैं आगे बढ़ता हूं इसमें, क्योंकि ये देखिए आपको मैंने बता दिया है, कभी भी आपसे अगर एकांक सदिश आपसे पूछ लिया जाता है तो आप लोग इससे निकाल सकते हो, या फिर आपसे एकांक सदिश दे दिया जाता है और आपसे पोजीशन वेक्टर पूछ लिया जाता है तो आप लोग इससे निकाल सकते हो, या आपसे कभी डिस्प्लेसमेंट पूछ लिया जाए तो डिस्प्लेसमेंट में का फॉर्मूला क्या होगा बेटा, उसमें क्या होगा, आपको दो बिंदु दे देगा। क्या करेगा, दो बिंदु दे देगा और दोनों बिंदुओं में क्या करेगा सर, हमसे डिस्प्लेसमेंट पूछेगा, तो हम लोग क्या करेंगे बेटा, उसके अंदर क्या कर देंगे, उसके अंदर क्या करेंगे बेटा, हम लोग क्या करेंगे कि सर हम लोग क्या निकालेंगे, आर वेक्टर निकालेंगे और उसके अंदर हम लोग क्या कर देते हैं, R two minus R one, यानी कि sir R two vector minus R one का वेक्टर हम लोग कर देते हैं। फनी फिल्म्स, हेलो बेटा कैसे हैं? तो इस प्रकार से क्या होता है हमारा, ये होता है पोजीशन वेक्टर। याद रखिएगा ये पोजीशन वेक्टर होता है, और इससे पहले मैंने जो आपको बताया है वो हमारा क्या होता है, यूनिट वेक्टर होता है। और यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला होता है वो इस प्रकार से भी निकाला जा सकता है, इस प्रकार से भी निकाला जा सकता है यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि सर हम लोग गुणा कैसे करते हैं, कैसे इन चीजों को गुणा करेंगे कि कौन-कौन सी संख्या जो हमारी अदिश सदिश जो भी है उनको गुणा कैसे हम लोग करते हैं। तो सदिश समझ में आ गई क्या होती है। सदिश हमारी वह राशियां होती हैं जिनके परिमाण भी होता है, जिनकी दिशा भी होती है, और वो हमारे क्या करते हैं, सदिश योग के नियमों की पालना करती हैं। क्या करती हैं बेटा, सदिश योग के नियमों की क्या करती हैं, पालना करती हैं, वो हमारी कहलाती हैं सदिश राशियां। अदिश कौन सी होती है सर, वह राशियां जो केवल और केवल उनका परिमाण होता है। क्या होता है बेटा, जिनका परिमाण होता है, ठीक है, जिनका परिमाण होता है, सिर्फ और सिर्फ जिनका परिमाण होता है और जिनकी दिशा नहीं होती है वो हमारी क्या कहलाती है, अदिश राशियां कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं, अदिश राशियां कहलाती हैं। तो आप एक बार मुझे बता दीजिए कि आपको इतना समझ में आया या नहीं आया, जल्दी से मुझे बता दीजिए, इतना मुझे बता दीजिए क्या आपको इतना समझ में आया या नहीं आया। अगर आ गया है तो फिर हम लोग आगे बढ़ें, जल्दी से बताइए। और एक बार सारे लोग सेशन को लाइक जरूर कर दो यार। चलो ठीक है, फिर हम लोग आगे इसके अंदर बढ़ते हैं। क्या करते हैं, आगे हम लोग इसके अंदर बढ़ जाते हैं। क्या करते हैं, आगे हम लोग इसके अंदर बढ़ जाते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं और आगे हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि आगे कैसे क्या होता है। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि सर अदिश गुणनफल क्या होता है, सदिश गुणनफल क्या होता है, कैसे चीजें होती हैं। ठीक है, तो देखिए तैयार हैं आप लोग? तो देखिए सबसे पहले अब आ गया है अपना सर अदिश और बिंदु गुणनफल हमारा क्या होता है, इसको आप लोग लिख लीजिए, अदिश या बिंदु गुणनफल हमारा क्या होता है। और अदिश को हम लोग क्या बोल देते हैं बेटा, स्केलर बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, स्केलर।
तो देखिए इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं कि सर हम लोग इसके अंदर जो काम में लेते हैं वो लेते हैं दो सदिशों को। क्या करते हैं बेटा, दो सदिशों को लेते हैं। और सदिश हम लोग कैसे पहचानेंगे, जिनके ऊपर भी ये इस प्रकार से तीर का निशान होता है, जिस प्रकार से ये तीर का निशान होता है, अगर वो उसकी खोपड़ी के ऊपर है तो हम लोग क्या बोल देंगे बेटा, उसको हम लोग बोल देंगे सदिश। क्या बोल देंगे सर, हम लोग दो सदिश हम लोग उनको बोल देंगे। अगर दोनों अलग अलग हैं तो उनको क्या बोल देते हैं, सदिश बोल देते हैं। अगर उनकी खोपड़ी के ऊपर तीर का निशान है, क्या है बेटा, तीर का निशान अगर उसकी खोपड़ी के ऊपर है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर जब हम लोग दो सदिशों को गुणा करते हैं और हमें क्या चाहिए होता है परिमाण में, अगर परिणामी हमें जो चाहिए होता है एक अदिश राशि चाहिए होती है। क्या चाहिए होती है बेटा, अदिश राशि चाहिए होती है। जैसे हमारे पास दो सदिश राशियां हैं, उनसे मुझे अदिश राशि चाहिए, तो तब हम लोग क्या करते हैं सर, इनका हम लोग जब गुणन करते हैं, इनको गुणा करते हैं, तो परिणामी जो हमारा गुणनफल होता है उससे हमें क्या मिलती है, एक अदिश राशि मिल जाती है। और अदिश राशि अगर हमें मिलती है तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो कि सर इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, दो हमने क्या लिया है यहाँ पे, दो हमने सदिश लिए हैं। एक तो मैंने मान लीजिए बेटा, एक हमने ले लिया है ए वेक्टर, और जो दूसरा मैंने ले लिया है वो ले लिया है बी वेक्टर। क्या ले लिया है बेटा, दूसरा हमने ले लिया है बी वेक्टर। अब इनको हम लोग कैसे करेंगे, देखिए इसका हम लोग क्या करते हैं बेटा, डॉट प्रोडक्ट करते हैं। याद रखिएगा जब भी आपको कहीं डॉट प्रोडक्ट दिख जाए, कहीं डॉट प्रोडक्ट दिख जाए तो याद रखिएगा कि सर इनसे हमें जो मिलने वाली राशि होगी वो क्या होगी, अदिश राशि होगी। क्या होगी, इनसे जो मिलने वाली राशियां होंगी वो हमारी क्या होती है, अदिश राशियां होती हैं। क्यों? क्योंकि जब ट्वेल्थ में आप लोग जाओगे तो वहां आपको बहुत ज्यादा बार ये देखने को मिलेगा। क्या होगा बेटा, बहुत ज्यादा बार ये देखने को मिलता है। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि सर जब भी हम लोगों के कभी भी डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट है तो हम लोग दिमाग में सीधा सीधा बिठा लेंगे कि सर इससे जो आने वाली राशि होगी वो हमारी क्या होगी, अदिश राशि होगी। इनके गुणा से क्या आएगी, लिख लीजिए यहां पे परिणामी, लिख देता हूं मैं इसके नीचे कि सर परिणामी, परिणामी गुणनफल से, गुणनफल एक अदिश राशि होगी। ठीक है, देखिए यहां से अब अब ये जब भी, भी आपको डॉट प्रोडक्ट आ जाए, दो चीजें होती हैं। देखिए अगर आपको कहीं पे भी डॉट लिखा हुआ है और दो सदिशों के बीच में है तो ये डॉट का जो कन्वर्जन होता है वो हमारा हो जाता है कॉस थीटा के रूप में। किसमें होता है, कॉस थीटा। अगर ये हमें क्रॉस दिखा हुआ है तो हम लोग इसको किसमें कन्वर्ट करते हैं बेटा, इसको हम लोग कर देते हैं साइन थीटा के में। किसमें कर देते हैं, साइन थीटा। तो याद रखिएगा सर जब भी, भी हम लोग साइन थीटा करेंगे तो हमारा क्या होगा, उससे हमें सदिश मिलेगी। क्या मिलेगी, सदिश मिलेगी। और जब भी हम लोग डॉट प्रोडक्ट करेंगे, डॉट अगर करते हैं तो वो हमारा क्या होता है सर, उससे हमें मिलने वाली जो राशि होती है वो क्या होती है, अदिश राशि होती है। क्या होती है बेटा, अदिश राशि हमारी होती है। जल्दी से एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर दो फटाफट से।
तो देखिए अब हमने क्या किया सर, यहां पे हमने क्या लिया है, दो सदिश राशियों को ले लिया है और उनका हमने क्या कर दिया है बेटा, डॉट प्रोडक्ट कर दिया है। और डॉट प्रोडक्ट अगर हमने किया है तो ये क्या हो जाएगा सर, ये जो डॉट होता है ये हटेगा। जब ये डॉट हटता है तो ये बेटा जाता है कॉस थीटा के रूप में। किसमें जाता है, कॉस थीटा के रूप में जाता है। यानी कि सर ये हमारा क्या हो जाएगा, ए बी कॉस थीटा। क्या हो जाएगा, ए बी कॉस थीटा हमारा हो जाएगा। यानी कि सर जब दो सदिशों का हम लोग डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो सदिशों के ऊपर से क्या होता है सर, उनका चिन्ह हट जाता है। चिन्ह का मतलब क्या हुआ, जो तीर का निशान है वो हट जाएगा डॉट प्रोडक्ट करते ही, और वहां पे क्या आ जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा। उनके साथ क्या आ जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा। क्या आ जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा। और ये थीटा जो हमारा होता है ये क्या होता है सर, दोनों जो सदिश होती हैं उनके बीच का क्या होता है, एंगल होता है। क्या होता है, दोनों सदिशों के बीच का एंगल होता है। इस चित्र में आपको दिख रहा होगा, ये हमारी क्या है, ए वेक्टर है, दूसरा क्या है, बी वेक्टर है, और इन दोनों के बीच का जो कोण है वो हमारा क्या है, थीटा है। तो ये थीटा हमारा क्या होता है, दोनों सदिशों के बीच का कोण होता है। क्या होता है, दोनों सदिशों के बीच का कोण होता है। अगर ये दोनों सदिशों के बीच का कोण है बेटा, तो ये बताइए इतना समझ में आया या नहीं आया, इतना समझ में आया है या नहीं आया है आप लोगों के, एक बार मुझे बता दीजिए, इतना समझ में आया या नहीं आया, जल्दी से मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिए, एक बार फटाफट से मुझे कमेंट करके बता दीजिए इतना समझ में आया या नहीं आया आप लोगों को, कि कहीं मैं आगे चलता जाऊं और आप लोग पीछे ही रह जाओ। जल्दी से मुझे बताइए, अगर आ गया है तो फिर हम लोग आगे बढ़ें। तो देखिए अब क्या होगा कि सर मान लीजिए, अब हम लोग क्या बोलते हैं सर, दोनों सदिश हैं, दोनों सदिश ए वेक्टर और बी वेक्टर के अदिश गुणनफल से एक क्या होती है, अदिश राशि मिलती है। ये चीज आपको मैंने बता दिया है। अदिश गुणनफल का मतलब क्या होता है, ये जो डॉट प्रोडक्ट होता है ना, यही हमारा सिंबल होता है कि सर इससे जो मिलने वाली राशि होगी वो हमारी क्या होगी, अदिश होगी। अगर यहां पे क्रॉस का चिन्ह हो जाता तो मिलने वाली राशि क्या हो जाती, सदिश हमारी हो जाती। क्या हो जाती बेटा, सदिश हमारी हो जाती। अब मान लीजिए मैं बोलता हूं कि सर ये दोनों के दोनों एक ही दिशा में है और इन दोनों के बीच का जो कोण है बेटा वो है जीरो डिग्री। क्या है सर, दोनों के जो दोनों के बीच का कोण है वो है जीरो डिग्री, यानी कि सर थीटा बराबर हमारा कितना है, जीरो डिग्री है। अगर बेटा थीटा बराबर हमारा जीरो डिग्री है, थीटा बराबर क्या है, जीरो डिग्री है, तो इसका मतलब क्या हुआ सर, इसका मतलब यह है कि यहां पे अगर ये थीटा बराबर जीरो डिग्री है तो कॉस जीरो डिग्री का मान कितना हो जाएगा सर, कॉस जीरो डिग्री का मान होता है वो एक हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा, कॉस जीरो डिग्री का मान एक हो जाता है, और एक होते ही क्या हो जाएगा सर, यहां पे कॉस थीटा का मान एक हो जाएगा और ये किसके बराबर आ जाएगा, ए बी के बराबर आ जाएगा। क्या होगा बेटा, ए बी के बराबर आ जाएगा। क्या होता है, ए बी के बराबर आ जाता है। जल्दी से मुझे बताइए इतना समझ में आया या नहीं आया, इतना समझ में आया या नहीं आया आप लोगों के, जल्दी से बताइए, जल्दी से मुझे बताइए इतना समझ में आया या नहीं आया।
जल्दी से बताओ। अब देखिए, मान लीजिए सर कहीं पे कोई प्रश्न ऐसा फंस गया जहां पे हमें गुणा करना है और वहां पे क्या आ रहा है, हमारा अदिश गुणनफल हमें करना है, और अदिश अगर हम लोग कर रहे हैं तो इसका मतलब सर क्या हुआ, अगर वहां पे मान लीजिए कहीं ऐसा सवाल आ जाए जिसके अंदर आई कैप को आई कैप से गुणा करना पड़ जाए, जे कैप को जे कैप से गुणा करना पड़ जाए, के कैप को के कैप से गुणा करना पड़ जाए, तो हम लोग क्या लिखेंगे। तो याद रखिएगा बेटा, जब भी, भी आपका अदिश गुणनफल होगा, क्या होगा, अदिश गुणनफल होगा, तो अब आपका क्या होता है बेटा, याद रखिएगा जब भी आपका अदिश गुणनफल होगा तो आपका I cap dot I cap होगा, यानी कि सर आई कैप को अगर आई कैप से गुणा करोगे तो उसका मान क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। जे कैप को जे कैप से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और के कैप को के कैप से गुणा करोगे तो वन हो जाएगा। यानी कि सर इनका सीधा सीधा मतलब यह है कि कहीं भी अगर हमें इस प्रकार से दिख जाता है आई कैप गुणा आई कैप, तो इसका मान सीधा सीधा हम लोग एक लिख देंगे। जे कैप गुणा जे कैप हमें देखने को मिल जाए तो इसका मान सीधा सीधा वन रख देंगे, और के कैप गुणा के कैप हमें देखने को मिल जाए तो इसका मान सीधा सीधा वन रख देंगे। क्या रख देंगे बेटा, इसका मान हम लोग क्या रखेंगे, सीधा सीधा वन हम लोग रख देते हैं। क्या करते हैं, वन हम लोग रख देते हैं। तो ये होता है बेटा हमारा अदिश गुणनफल। क्या होता है, अदिश गुणनफल। आगे अगर मैं बात करूं तो देखिए अब क्या हुआ कि सर मान लीजिए अब हमारा थीटा है वो 90 डिग्री हो जाए। 90 डिग्री का मतलब क्या हुआ कि सर मान लीजिए ये मेरा क्या है, इस प्रकार से बन जाए। क्या हो जाए बेटा, इस प्रकार से बन जाए कि सर ये हमारा क्या हो जाता है, बी वेक्टर हो जाता है, ये हमारा क्या होता है, ए वेक्टर हो जाता है। क्या हो जाता है, ए वेक्टर हो जाता है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा sir, A vector B vector हमारा हो जाएगा। और इन दोनों के बीच का अगर एंगल जो हमारा थीटा था, थीटा बराबर अगर 90 डिग्री हो जाएगा, थीटा बराबर अगर 90 डिग्री हो जाएगा, थीटा बराबर अगर 90 डिग्री हो जाता है तो 90 डिग्री होती क्या हो जाएगा कि सर हमारा जो कॉस 90 डिग्री है, कॉस 90 डिग्री है उसका मान कितना हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। और कॉस जीरो अगर हो जाता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर जो हमारा A vector dot B vector का मान था, क्या था, ए बी कॉस थीटा। क्या था बेटा, ए बी कॉस थीटा था, वो एक्चुअली में हमारा कितना हो जाएगा, ये जीरो होते ही, यानी कि सर ये हमारा इसका मान कॉस थीटा जो है इसका मान 90 थीटा बराबर 90 डिग्री होते ही ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, जीरो, और जीरो होते ही पूरा का पूरा कंप्लीट जीरो हो जाएगा। यानी कि sir A vector dot B vector का मान कितना आ जाएगा, जीरो हमारा आ जाएगा। कितना आ जाएगा, जीरो हमारा आ जाएगा। कितना आ जाएगा बेटा, जीरो हमारा आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, जीरो हमारा आ जाएगा। ये चीज समझ में आई या नहीं आई, ये चीज समझ में आई है या नहीं आई है, जल्दी से मुझे एक बार कमेंट करके बताओ, जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ इतनी चीज समझ में आई है या नहीं आई है। मैं इसलिए एग्जाम्पल लेके सॉल्व कराता हूं बेटा, जिससे क्या है आप लोगों के दिमाग में बिल्कुल क्लियरिटी के साथ वो चीजें बैठ जाएं। अगर वो चीजें दिमाग में बैठ जाएंगी तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, सारी चीजों के आप लोग आसानी से कर पाओगे। तो बताओ जल्दी से, इतना समझ में आया है या नहीं आया, इतना समझ में आया है नहीं आया है बेटा, एक बार फटाफट से मुझे कमेंट करके बता दीजिए, जल्दी से कमेंट करके बताओ इतना समझ में आया है नहीं आया है, क्योंकि अभी हमें सदिश के बारे में ही पढ़ना है। कल हम लोग इनके गुणन देखेंगे कि गुणा कैसे होती है, कल हम लोग इनका गुणा हम लोग देखेंगे। क्या करेंगे बेटा, गुणा हम लोग देखेंगे। जल्दी से बताओ, क्या इतना समझ में आया? बताइए, इतना समझ में आया नहीं आया? जल्दी बताइए फटाफट से, जल्दी से मुझे बताइए इतना समझ में आया नहीं आया, जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए इतना समझ में आया नहीं आया। अगर आ गया है तो देखो, अब इसका मतलब क्या हुआ कि सर जब भी, भी हमारा इस प्रकार से आ जाए, I cap dot J cap आ जाए, J cap dot K cap आ जाए या K cap dot I cap आ जाए, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, मान हो जाता है जीरो। क्या हो जाता है बेटा, जीरो हमारा इनका मान हो जाता है। क्या हो जाता है, जीरो हमारा हो जाता है। क्यों हो जाता है देखिए, कारण मैं आपको बताऊंगा, आप लोग खुद बोलोगे कि सर ये सही है। कैसे, देखिए हम लोग क्या लिखते हैं बेटा, हम लोग लिखते हैं सर आई कैप डॉट करते हैं जे कैप, यानी कि सर ए और बी की जगह क्या हो गया, ये हो गया, यानी कि सर ये हमारा क्या हो गया, आई कैप हमारा ए की जगह आ गया है, जे कैप हमारा किसकी जगह आ गया बेटा, जे कैप अगर हम लोग बात करें तो सर जे कैप हमारा किसकी जगह आ गया है, बी के जगह, और ये हमारा क्या हो जाएगा बेटा, कॉस हमारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कॉस हमारा हो जाएगा थीटा। थीटा बराबर क्या हो जाएगा सर, ये हमारा क्या होता है, देखिए यहां हमारा होता है आई कैप, यहां हमारा होता है जे कैप, दोनों के बीच की अगर मैं बात करूं तो एंगल कितना हो जाएगा 90 डिग्री, और 90 डिग्री होते हैं ये कितना हो जाएगा जीरो, और ये पूरा का पूरा कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। यानी कि सर कभी भी I cap dot J cap अगर हमारा आ जाता है तो वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, जीरो हमारा हो जाएगा। क्यों हो जाएगा जीरो, क्योंकि उसके पीछे का जो कारण है वो यही है कि सर इन दोनों के बीच में क्या हो जाता है, एंगल 90 डिग्री बढ़ जाएगा, और एंगल जब जब 90 डिग्री बढ़ेगा तब तब क्या होगा बेटा, इनके बीच में जो मान होगा वो क्या होता जाएगा, जीरो होता जाएगा। यानी कि सर हम लोग सीधा सीधा कहेंगे, अब हम लोग क्या करते हैं बेटा, इनके अदिश जो गुणनफल होते हैं उनके क्रम विनिमय का कुछ हमारे नियम होते हैं जिनकी वो पालना करते हैं। कैसे देखिए, मान लीजिए हमने लिखा है A vector dot B vector, उसको हम लोग चाहे B vector dot A vector लिख दें, बात बराबर है। क्यों बराबर है, क्योंकि सर उनके बीच का जो कोण है वो बराबर आएगा, क्योंकि अगर वो ऊपर था तो अब नीचे आएगा, कोण बराबर आएगा, और कोण अगर बराबर आता है क्या होता है बेटा, कोण अगर बराबर आता है, कोण अगर बराबर आता है, अगर इनका कोण बराबर आ जाता है, एक मिनट बेटा आप लोग एक बार।
कोण की मैं बात करता हूं, कोण अगर बराबर आ जाता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर वहां पे हमारा क्या है, चाहे एक को चार को तीन से गुणा कर दीजिए या तीन को चार से गुणा कर दीजिए, बात बराबर है, बात बराबर सर आने वाला बारह ही होता है। क्या होता है बेटा, आने वाला बारह ही होता है। उसी प्रकार से चाहे आप लोग इनको क्या करना होता है सर, वितरण नियम की भी क्या करते हैं, पालना करते हैं। सर ए डॉट को चाहे ऐसे गुणा कर लीजिए तो भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि दोनों का मान बराबर ही आने वाला होता है। क्या होता है, दोनों का मान भी बराबर आने वाला होता है। और घटकों के रूप में दो सदिशों को हम लोग किस प्रकार से लिखते हैं, A X B B X plus A Y B Y plus A Z B Z के रूप में हम लोग लिख देते हैं। घटकों के रूप में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो, आपसे घटकों के रूप में अगर कोई पूछ लिया जाए तो इस प्रकार से हम लोग लिखते हैं। आगे अगर हम लोग बात करें तो अब हम लोग बात करते हैं सर सदिश गुणनफल क्या होता है। सदिश गुणनफल की अगर मैं बात करता हूं, सदिश की अगर मैं बात करता हूं, क्योंकि देखिए यहां हमने सारी चीजों को जान लिया है, ये हमारी क्या है सर, गुणनफल के लिए हमने जान लिया है, जो इंपॉर्टेंट चीज थी बेटा वो हमने इसके अंदर जान लिया है, ठीक है। अब आपको क्या याद रखना है वो देख लीजिए, क्या याद रखना है वो आपको याद रखना है। जो चीज याद रखनी है वो यह है कि सर जब भी आपका सदिश गुणनफल की बात आती है, क्या होती है सर, सदिश गुणनफल की बात आती है तो उसके अंदर आई गुणा आई आ जाता है, तो वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा बेटा, ये ध्यान रखिए क्यों हो जाता है, क्योंकि देखिए जब भी हम लोग इस प्रकार से ये क्रॉस लिखते हैं तो ये क्रॉस का मतलब होता है ये हमारा क्या है, सदिश है, सदिश गुणनफल हम लोग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बेटा, सदिश गुणनफल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं सर, सदिश हम लोग गुणनफल इसका कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बेटा, सदिश गुणनफल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, सदिश गुणनफल हम लोग इसका कर रहे हैं। जी हेलो बेटा, अब देखिए ये मैंने आपको बता दिया था कि कैसे हम लोग करते हैं। तो याद रखिए जब भी आपका कभी गुणा का चिन्ह आ जाता है, गुणा का चिन्ह का मतलब है कि आप लोग क्या कर रहे हो सर, सदिश गुणनफल कर रहे हो, यानी कि जो आने वाली जो चीज है वो हमारी क्या है, सदिश है, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, एक्स के यानी कि गुणा हम लोग कर रहे हैं। डॉट से आप लोग समझ गए होंगे कि जब भी डॉट आएगा कॉस थीटा लिखते हैं, और उसका मतलब क्या है सर, जब भी हम लोग दो सदिशों के बीच में डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो आने वाली संख्या क्या होगी, अदिश होगी। लेकिन जब भी, भी हम लोग बेटा कभी भी एक्स यानी कि सर गुणा का चिन्ह लगाएंगे तो उससे आने वाली जो राशि होगी, आने वाली राशि होगी वो क्या होती है बेटा, सदिश हमारी होती है। क्या होती है, सदिश हमारी होती है। और सदिश है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, उसको हम लोग उसके साथ जो लिखेंगे वो लिखेंगे साइन थीटा। क्या लिखेंगे बेटा, साइन थीटा हम लोग लिखेंगे। क्या लिखेंगे बेटा, साइन थीटा हम लोग लिखेंगे। यानी कि सर डॉट के साथ हम लोग क्या ले रहे थे, जब भी हम लोग डॉट को हटा देते हैं तो यहां से क्या लिखते हैं, कॉस थीटा लिखते हैं। और जब हमारा गुणे को हटाएंगे तो क्या लिखेंगे, साइन थीटा हम लोग लिखेंगे। क्या लिखेंगे, साइन थीटा। तो इसका मतलब क्या हुआ, क्यों लिखेंगे आप देखिए यहां पे आप लोगों को पता लग जाएगा, अगर आई गुणा आई है, दोनों एक ही दिशा में है, दोनों एक ही दिशा में क्या होंगे तो थीटा बराबर कितना हो जाता है, जीरो डिग्री। और थीटा बराबर जीरो डिग्री होगा तो साइन जीरो डिग्री कितना हो जाता है, साइन जीरो डिग्री का मतलब होता है जीरो। यानी कि सर अगर यहां पे जीरो डिग्री आ गया है तो पूरे की पूरी टर्म को अगर मैं जीरो कर दूंगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर हमारा आई कैप गुणा आई कैप आएगा या जे कैप गुणा जे कैप आएगा या के कैप गुणा के कैप आएगा, तो उसका मतलब होता है जीरो। क्या होता है, उसका मतलब होता है बेटा जीरो। क्या होता है, उसका मतलब सीधा सीधा हो जाता है जीरो। ये आपको याद रखना है। और इसी प्रकार से क्या है बेटा, आगे आगे मैं बात करता हूं तो देखिए एक सर्कल को आप लोग याद रखिएगा। सदिश के लिए अगर मैं बात करूं तो सदिश के लिए आप लोग इस सर्कल को ढंग से दिमाग में बिठा लीजिए। क्या करिए, सर्कल को दिमाग में बिठा लीजिए ढंग से, क्योंकि इस सर्कल के अंदर हम लोग क्या करते हैं, देखिए इस सर्कल के अंदर हम लोग कैसे चलते हैं, क्लॉकवाइज चलते हैं। और क्लॉकवाइज के अंदर चलने पे क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे आई कैप को रख देते हैं, यहाँ पे मान लीजिए जे कैप को रख दिया, और यहाँ पे हमने क्या किया बेटा, के कैप को रख दिया। यानी कि सर जब भी हमारे पास ऐसा आता है, जब भी ऐसा आता है कि हमारे पास आई कैप गुणा जे कैप आ जाएगा, आई कैप गुणा जे कैप आ जाता है, तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारा जो गुणा होने पर क्या होगा बेटा, जो आगे वाला इसका नंबर होता है, आगे वाली जो हमारी एकांक सदिश होती है वो हमारी यहां पे आ जाती है। उसी प्रकार से क्या है सर, अगर हमारा जे गुणा के है तो हमारा क्या आ जाएगा, आई कैप आ जाएगा। उसी प्रकार से क्या है बेटा, अगर हमारा के कैप गुणा आई कैप हो रहा है तो ये हमारा क्या आ जाएगा, जे कैप आ जाएगा। क्या आ जाएगा, जे कैप हमारा आ जाएगा। यानी कि सर इन दोनों को अगर मैं प्रोडक्ट कर रहा हूं तो आने वाला क्या होगा, इससे आगे वाला। अगर इन दोनों को अगर मैं प्रोडक्ट कर रहा हूं तो आने वाला क्या होगा बेटा, इससे अगला वाला, यानी कि के कैप हमारा आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर ये एंटी क्लॉकवाइज में, एंटी क्लॉकवाइज में मतलब क्या हुआ, हम लोग उल्टा चल रहे हैं, तो उल्टा चलने पे क्या है, आई गुणा के कैप करेंगे, आई गुणा के कैप करेंगे तो आने वाली जो संख्या होगी वो हमारी क्या होगी बेटा, माइनस जे कैप। क्या होगी, माइनस जे कैप। उसी प्रकार से अगर मैं जे गुणा आई करता हूं तो आने वाली संख्या क्या होगी, के कैप हमारी होगी। क्या होगी, आने वाली जो संख्या होती है वो हमारी क्या हो जाती है, के कैप हमारी हो जाती है। क्या हो जाती है बेटा, के कैप हमारी हो जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इस प्रकार से हम लोग इसको गुणा करते हैं। और ये हमारा क्या है बेटा, ये हमारा जो कैप है ये हमारा क्या है सर, ये हमारा होता है एकांक सदिश। क्या होता है, एकांक सदिश हमारा होता है। क्या होता है, एकांक सदिश हमारा होता है। अब बताइए इतनी चीज आपको समझ में आई या नहीं आई? मैंने आपको सदिश और अदिश और उसके अलावा उनका गुणन अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। एक बार आप लोग लाइक जरूर कर दीजिए, लाइक जरूर कर दीजिए।
बताइए जल्दी से, इतना समझ में आया या नहीं आया? इतना समझ में आया या नहीं आया बेटा, फटाफट से बताइए। जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए, जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए। इतना समझ में आया या नहीं आया फटाफट से मुझे एक बार कमेंट करके बता दीजिए, जल्दी से बताइए इतना समझ में आया या नहीं आया। अगर आ गया है तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो इसके अंदर हमने क्या क्या जान लिया बेटा? इसके अंदर अगर मैं बात करता हूं तो इसके अंदर हमने जान लिया है सर अदिश क्या होती है, सदिश क्या होती है, सदिशों के गुणनखंड हम लोग गुणन कैसे करते हैं, और उसके अलावा अदिशों का हम लोग कैसे गुणनफल हम लोग करते हैं, सदिशों का गुणनफल कैसे करते हैं। चार चीजों को हमने आज की क्लास में जाना है। तो आपको क्या करना है, चारों के चारों चीजों को अच्छे से एक बार अच्छे से रिवाइज करनी है और रिवाइज करके सबको पढ़ के आना है कल की क्लास के लिए। क्या पढ़ के आना है? सबको पढ़ के आना है कल की क्लास के लिए, जिससे क्या है आपको सारी चीजें आसानी से समझ में आ जाए। क्या हो जाए, सारी की सारी चीजें हैं वो आसानी से समझ में आ जाएं। ठीक है बेटा, तो यह आपको याद रखना है। तो यह है हमारा टेलीग्राम चैनल, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके ऊपर क्या होती है, नोट्स होते हैं, पीडीएफ्स होती हैं, सारी की सारी चीजें आपको इसके अंदर दे दी जाती हैं, जिससे क्या है आप लोग आसानी से सारी चीजों को डाउनलोड कर पाओगे, अपने पास रख पाओगे हैंड रिटन नोट्स के तौर पे। क्योंकि बेटा ये सारे के सारे मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं, क्योंकि क्लास के अंदर मैं सारी चीजों को लिखाता हूं, वही चीज आपके दिमाग में जाएंगी, तो उनको आपको क्या करना है, अच्छे से लिख लेना है कॉपी के अंदर, जिससे क्या है ज्यादा से ज्यादा आप लोग चीजों को समझ पाओ। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे बच्चों, adda247 class 11 12 JEE NEET YouTube channel से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करूंगा आप लोग घर के अंदर रहें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, अपने माता पिता की सेवा करें और पढ़ाई को अच्छे से करें। अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आता है, अच्छा लगता है, तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना है। क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलेंगे अपनी अगली क्लास में इसी जोश और इसी उत्साह के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे बच्चों।